तो दोस्तों हर बार हमें वीर महान किसी न किसी रेसलर पे अटैक करते हुए दिखते हैं, लेकिन दोस्तों इस बार वीर महान पे ही एक सरप्राइजिंग अटैक हो गया। तो चलिए दोस्तों विस्तार में देखते हैं कि इस बार की रॉ में क्या हुआ वीर महान के साथ। दोस्तों यहाँ पे रॉ में मैच चल रहे होते मुस्ताफा अली वर्सेस सियाम्पा, जहाँ पे मुस्ताफा अली जीत जाते हैं और उनके बाद आते हैं ऑस्टिन थेरी, जो कि अभी के डब्ल्यू डब्ल्यू के यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन हैं। पहले तो वो कहते हैं कि मैं ये मैच तभी लड़ूंगा जब रेफरी द मिज हो। फिर दोस्तों द मिज आ जाते हैं एज ए रेफरी। फिर दोस्तों ऑस्टिन थेरी कहते हैं मैं ये मैच फिर भी नहीं लड़ूंगा, इस बार मैं तुम्हारे लिए एक नया ओपोनेंट लाया हूँ जिसका नाम है वीर महान। दोस्तों वीर महान का नाम सुन के मुस्ताफा अली की शक्ल थोड़ी बिगड़ जाती है और द मिज और ऑस्टिन थेरी हंसने लगते हैं, क्योंकि अब वीर महान मुस्ताफा अली की छुट्टी भी कर सकते हैं। फिर दोस्तों स्टार्ट होती है Mustafa Ali versus the Veer Mahaan. यहाँ पे दोस्तों मुस्ताफा अली स्टार्टिंग में वीर महान को दो फ्लाइंग किक्स लगाते हैं, लेकिन जैसे कि आपको पता है वीर महान पे इसका कोई असर नहीं होता। वीर महान मुस्ताफा अली को एक खतरनाक बॉडी प्रेस देते हैं, इसलिए मुस्ताफा अली पीठ के बल जोर से गिर जाते हैं। बाद में वीर महान मुस्ताफा अली को उठा के टर्न बकेल पे फेंक देते हैं, साथ ही साथ एक कॉर्नर स्प्लैश देने जाते हैं, लेकिन दोस्तों मुस्ताफा अली भी जमे हुए खिलाड़ी है, वो वहां से हट जाते हैं और वीर महान जोर से टर्न बकेल पे टकरा जाते हैं। मौके का फायदा उठा के मुस्ताफा अली वीर पर अटैक कर देते हैं और कुछ पंचेस जड़ा देते हैं। उसके बाद दोस्तों वीर महान मुस्ताफा अली को एक बिग बूट देते हैं और ऊपर से कुछ किक्स बरसाकर वो मुस्ताफा अली को एक तगड़ा एल्बो ड्रॉप भी देते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ही मुस्ताफा अली की आधी हवा तो निकल जाती है। फिर दोस्तों इस मैच को खत्म करने के लिए वीर महान मुस्ताफा अली को मिलिट्री प्रेस देने जाते हैं। वो अली को अच्छे से उठा तो लेते हैं, लेकिन यहाँ पर मुस्ताफा अली अपने आप को छुड़ाकर एक तगड़ा कमबैक करते हैं और वीर महान पर एक के बाद एक फ्लाइंग किक्स देते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे लास्ट में द मिज वीर महान की हेल्प करते हैं, जिससे मुस्ताफा अली की एक फेस किक मिस हो जाती है और उसका फायदा उठाते हुए वीर महान मुस्ताफा अली को देते हैं उनका फिनिशर मिलियन डॉलर आर्म। साथ ही साथ वो उनका दूसरा फिनिशर भी दे बैठते हैं जिसका नाम है सर्विकल क्लच। और दोस्तों इस सबमिशन के बाद मुस्ताफा अली टैप आउट कर देते हैं। फिर दोस्तों ऑस्टिन थेरी अंदर आते हैं, आपको तो पता है कि उनको सेल्फी लेने की बहुत आदत है। वो वीर महान को कहते हैं कि इसे और एक बार सर्विकल क्लच दो, मुझे सेल्फी निकालनी है। फिर क्या दोस्तों वीर महान के लिए तो अच्छा ही है, वो और एक बार सर्विकल क्लच देते हैं। फिर मिज के साथ फोटो निकालते हुए भी और एक बार उन्हें क्लच बैठता है। यहाँ पे दोस्तों ये मैच तो खत्म हो जाती है, लेकिन इस मैच के बाद एक थीम सॉन्ग बजती है जो होती है Dominik एंड rey mysterio की। दोस्तों एक ना एक दिन तो ये होना ही था, क्योंकि वीर महान ने एक बार rey mysterio और Dominik Mysterio पे गंदा अटैक किया था, तो अब टाइम है बदला लेने का। दोस्तों यहाँ पे ये दोनों एक साथ वीर महान पर हमला बोल देते हैं। वीर महान को पड़ती है कुछ फ्लाइंग किक्स। जब वीर महान Dominik Mysterio को पकड़ लेते हैं, rey mysterio उनको एक फेस किक देते हैं और इस तरह से ये दोनों मिलकर वीर महान पे भारी पड़ जाता है। और इस तरह से दोस्तों ये सेगमेंट यहाँ पे ही खत्म होता है। अब देखते हैं कि अगले रॉ में क्या होगा, क्या वीर महान इसका भी बदला लेंगे या हमें देखने को मिलेगी rey mysterio versus Veer Mahaan. तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। कमेंट कर कर बताइए कि अगर इनकी मैच होती है तो कौन जीतेगा, और इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye.